अगर आपको मखाने खाने काफी पसंद है तो जरा ये वीडियो लास तक जरूर देखें इससे आपको पता चलेगा कि आपको कप-कप मखाने नहीं खाने चाहिए मखाने में anti-inflammatory और anti-bacterial calcium magnesium के साथ साथ protein भी भरपूर मातरा में होता है मखाने में calorie की मातरा भी बेहत कम पाई जाती है जिसके कारण आप weight loss के दरान ऐसी चीज़ें डाइट में शामिल कर सकते हैं सेहत के लिए इतना फायदमिन होने के बावजूद भी जरूरी नहीं है कि ये सभी के लिए फायदमिन रहे आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किन लोगों को मखाने खाने से बचना चाहिए अगर आपको gas की problem होती रहती है तो आपको मखाने खाने से बचना चाहिए मखाने में भरपूर मातरा में fiber और protein की मातरा होती है जिसके कारण ये digestion में समय लगाता है ऐसी स्थिती में अगर आपको पहले से ही bloating या gas है तो आपको मखाने नहीं खाने चाहिए क्योंकि ये आपकी समस्या को और भी जादा घंबीर बना सकता है इसी तरह से अगर आपको kidney stone की दिक्कत है तो तब भी आपको मखाने से दूरी बनानी चाहिए दरसल मखाने में calcium की मातरा काफी जादा होती है अगर आप पत्री के मरीज है और ऐसे में अगर आप मखाने खा लेते हैं तो पत्री का size बढ़ भी सकता है साथ ही अगर आपको common cold, cough, flu है या आपको direct की शिकायत है तो आप मखाने बिलकुल भी ना खाए flu में मखाने खाने से तबयत और भी जादा खराब हो सकती है साथ ही मखाने के अंदर fiber की मातरा काफी जादा होती है ऐसे में हद से जादा मखाने खाने से आपको constipation हो सकता है अगर किसी व्यक्ति को पहले से ही constipation की शिकायत रहती है तो उन्हें मखाने खाने से बचना चाहिए जिन लोगों को allergy की शिकायत रहती है उन्हें भूलकर भी मखाने नहीं खाने चाहिए जिनके शरीर में starch की मातरा बढ़ जाती है उन्हें allergy हो सकती है इसी के साथ साथ आपको बता दे कि diabetes के मरीजों को भी मखाने खाने से बचना चाहिए अगर आप diabetes के मरीज हैं तो आपको एक limit तक ही मखाने खाने चाहिए क्योंकि ये आपकी blood में sugar levels को बढ़ा सकता है ऐसी स्थिति में आपको मखाने खाने से बचना चाहिए